जी हां दोस्तों भरते टीम जाएगी पाकिस्तान में मुकाबले खेलने आफ सभी को बदा दे दोस्तों बहुत बड़ी अपडेट सामने आई है एशिया कप को लेकर एशिया एक किर्केट काउंसल यानि की एसी सी ने 15 अक्टूबर को ही मीटिंग में फैसला लिया है कि एशिया कब 2023 की मेजबानी पाकिस्तान करेगा ये टूरनमेंट इस बार T20 है वलकि वन डे फोर्मेट में खेला जाएगा दो जाएगा दो जार जाएगा दो जार जार जान टूर्नमेंट इस बार नीट्रल वेन्यू पर ना होकर बलकि पाकिस्तान में ही आयोजित होगा ACC के स्वैसले पर सबी सदस्यों ने अपनी सहमती जताई एक मीडिया हाउस के सूतरों के अनुसार BCCI और PCB ने इस फैसले पर सहमती जाहिर की है इस टूर्नमेंट का शेडूल अभी तय नहीं हुआ ही इस से पहले PCB को 2020 एशिया कप का आयोजित करने था लेकिन किर्किट बोर्ट भारतिय बोर्ट के पाकिस्तान का दोरा करने से मना करने के चलते PCB ने शेलंका किर्किट बोर्ट से गुजारिश की कि अपनी बारी के आयोजित को उनसे बदले लिया बदल लिया है लेकिन महामारे के चलते शेलंका किर्किट एशिया कप को 2020 और 2020 में भी आयोजित नहीं कर सका जिसके बाद अब वो 2022 में इसकी मेजबानी करेगा लेकिन अगर दोस्तो 2023 में पाकिस्तान करेगा मेजबानी तो क्या पाकिस्तान के स्टूडियो में मैच होंगे या UAE के मैदानों पर मैच होंगे अगर पाकिस्तान में दोस्तों मुकाबले होंगे तो क्या भारतिय टीम पाकिस्तान का दोरा करेगी इस Asia Cup के लिए ये भी देखना दिल्चस्प होगा आपको बदा दे 2022 में भी T20 World Cup होगा, 2023 में वंडे World Cup, साथी साथ T20 World Cup हमें अगले साल देखने को मिलेगा World Test Championship भी होगी एशिया Cup भी होगा तो यानि पावर क्रिकेटिंग पैक आपको देखने को मिलने वाला है अगले दो सालों में और यहाँ पर कोच राहूल दरविड बनेंगे ऐसी कुछ खबरे भी सामने आ रहे हैं T20 कपतान जोही शर्मा बनेंगे वन डे और टेस्ट के कपतान अभी विराट कोली ही रहेंगी तो देखते हैं दोस्तों कि 2023 मगर पाकिस्तान मेजवानी करेगा इशिया Cup की तो पाकिस्तान की मैदानों पर अगर मैच होते तो क्या दोरा करेगी हाँ इंडिया टीम ये देखने वाली बात होगी इससे पहले दोस्तों भी T20 वर्लिकप की मेजवानी भारते टीम करने वाली थी भारते मैदानों पर तो पाकिस्तान भारत में खेलने के लिए आने वाली थी ये दिल्चस्प बात थी लेकिन कोविड की वज़े से UAE की मैदानों पर सारे मैचस को शेडूल किया गया जिसके बाद अब भारते ये भारत और पाकिस्तान का मैच भी अब UAE के मैदान पर ही होगा नेक्स्ट नैन स्पोर्ट्स की रिपोर्ट